बाल कातने वाले नाई ने युवक की कैची से घूंप करकी हत्या, आजमगर एस्पी ने दिया बड़ा बयान. आजमगर जनपद के कप्तान गंज थाना क्षेत्र में बुधवार शाम एक युवक की धारदार कैची से हत्या कर दी गई. कप्तान गंज थाना के कोईना बजार में मुख्य चौक पर बक्सा व्यवसाई 24 वर्षिय शिवशंकर थठेर की धारदार कैची से घूप कर हत्या कर दी गई, शिवशंकर के परिवार में कुल साथ लोग थे, आपको बता दे मामला दो वर्गों का होने के चलते तनाव हो गय परिजनों का कहना है कि शिवशंकर स्थानिय बजार में बाल काटने वाली दुकान पर गया था वहीं नाई परिवेज हमद से किसी बात को लेकर विवाद हो गया, बात इतनी ज्यादा बढ़ गई कि नाई परिवेज हमद ने कैची घूंप का हत्या कर दी, ऐसे में लोगो में जबरदस्त आक्रोश दिखाई दे रहा था, इस सबंद में एसपी आजमगर अनुराग आर्या ने क्या कुछ कहा आईए आपको दिखाते हैं इस खास रिपोर्ट में मृतक के पिता की तहरीर पर थाने कप्तान गंज पर एफायर नंबर 156 बटा 22 दारा 302 आईपीसी पंजगरित किया गया है अभिक्त परवेज को घिरासत में लेकर पुलिस दोरा पूश्टाच की जा रही है अभी की पूश्टाच से प्रकाश में आया है कि अभिक्त की जो दुकान है वो मृतक के घर के ठीक सामने है और शाम के समय बाल कटवाने के लिए मृतक इसकी दुकान पर आये थे इस दोरान पहले बाल कटवाने को लेकर आपस में जगड़ा हुआ इसी जगड़े के दोरान ये घटना घटित हुई विस्तार से अभ्यूक से पुलिस के दोरा पुष्टाच की जा रही है जो अगरे मिवेचना इस सम्मंद में वो थानक अप्तान घटित के दोरा की जाएगी